Hello everyone, yearly current affair की अपनी सीरीज़ को जारी रखते हुए ये हमारी थर्ड वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम फरवरी 2021 के सभी Current affairs रिवाइज़ करेंगे। आप में से बहुत लोग बोल रहे थे कि क्वेश्चंस इंग्लिश में भी होने चाहिए, तो वो कर दिया गया है। इस वीडियो में इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही क्वेश्चन रहने वाले हैं। I hope ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, अमृत महोत्सव जिसकी घोषणा की गई थी वो किस फेस्टिवल का एक सेलिब्रेशन है? तो आज़ादी के जो 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में ये महोत्सव का आयोजन किया गया है, अमृत महोत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्याप्त पूंजी न होने के कारण आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो ये है Maharashtra based Shivam cooperative bank. Next question है हमारा, यूवी रेज यानी कि पराबैंगनी किरणों से सैनिटाइज की जाने वाली भारत की पहली मेट्रो सेवा कौन सी है? Which became the first metro service in India to be sanitized with ultraviolet rays? तो ये है लखनऊ मेट्रो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 की जो है उसमें सबसे पहले स्थान पर कौन सा राज्य है लोगों को न्याय दिलाने में? तो ये राज्य था महाराष्ट्र और लास्ट आया था यूपी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो सुनील कुमार अवस्थी ये किस राज्य के चीफ जस्टिस थे जिन्होंने अपने पोस्ट से रिज़ाइन कर दिया है? तो ये मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस थे जिन्होंने रिज़ाइन कर दिया था, सुनील कुमार अवस्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy ये किसने जीती? तो 2020 की हम बात कर रहे हैं क्योंकि फरवरी 2021 के Current affairs हैं, तो इसमें तमिलनाडु ने जीता था, रनर अप रहा था बड़ौदा। अभी हम 2021-22 की बात करें तो फिर से तमिलनाडु ही जीता है और इस बार कर्नाटका को हराया है चार विकेट से। तो याद रखिएगा तमिलनाडु ही विजेता था फरवरी 2021 के Current affairs में भी और फिलहाल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो हर घर पानी हर घर सफाई मिशन, इसकी शुरुआत किस स्टेट गवर्नमेंट ने की है? तो पंजाब के द्वारा ये मिशन की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shri Shakti Sat ground station ISRO ने कहाँ पर इसको ओपन किया है? तो कोयम्बटूर में ये एक ग्राउंड स्टेशन खोला गया है जिसका नाम है श्री शक्ति सत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य में तेईस नए गार्बेज कैफ़े खोले गए हैं? तो दिल्ली में तेईस नए गार्बेज कैफ़े यानी कि कचरा कैफ़े खोले गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए तो लेफ्टिनेंट कर्नल जिनका नाम है वीरेंद्र सिंह, ये किस राज्य से हैं जिन्हें गैलेंट्री आर्मी मेडल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो लेफ्टिनेंट कर्नल वीरेंद्र सिंह ये राजस्थान से हैं और इन्हें गैलेंट्री आर्मी मेडल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशिया टॉप डेस्टिनेशन लिस्ट, इसमें इस लिस्ट में भारत के कितने शहरों को जगह मिली है? तो ये चार शहर हैं भारत के जिनका नाम है दिल्ली, जयपुर, गोवा और उदयपुर। अगला क्वेश्चन है, कौन से शहर ने पहला L C N G station launch किया है, शुरू किया है? तो ये शहर है जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, थिप्पूसम त्यौहार ये किस राज्य में मनाया गया? तो थिप्पूसम फेस्टिवल ये तमिलनाडु में इसका सेलिब्रेशन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाईएस्ट टैक्स पेयर अवार्ड किस कंपनी को दिया गया है? तो ये कंपनी है इफ्को। अगला क्वेश्चन है हमारा, पहली एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप जो थी इसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मेडल्स किसने जीते हैं? तो भारत ने इसमें सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं, first Asian shooting championship. Next question है हमारा, ऐसा कौन सा क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसे सत्तासी सालों में 87 इयर्स में पहली बार करने से मना किया गया है, रद्द कर दिया गया है? तो ये है रणजी ट्रॉफी, 87 ईयर्स से लगातार हो रही है, अभी पहली बार ऐसा हुआ जब इसको रोक दिया गया था बीसीसीआई के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऑक्सफोर्ड में किस शब्द को Hindi word of the Hindi word of the year 2020 ये डिक्लेयर किया गया है? तो ऑक्सफोर्ड के द्वारा ये शब्द डिक्लेयर किया गया है, ये शब्द है आत्मनिर्भरता। कौन सा ऐसा देश था जिसकी आर्मी ने पावर को कैप्चर कर लिया था और एक साल की इमरजेंसी घोषित कर दी थी, एक साल का आपातकाल घोषित कर दिया था? तो ये कंट्री थी म्यांमार। फरवरी 2021 में ऐसा म्यांमार में हुआ था। जो हमारी बहुत बड़ी पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है आयुष्मान भारत, आयुष्मान इंडिया, इसके नए सीईओ कौन बने हैं? तो याद रखिएगा आर एस शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो भारतीय मूल की वो कौन सी महिला है जिन्हें नासा का एक्टिंग चीफ नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है भव्या लाल। अगला क्वेश्चन है, इंडिया का पहला अपंग क्लिनिक कहाँ लॉन्च किया गया है? तो चंडीगढ़ में इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो भारत का पहला डॉग पार्क ये किस शहर में स्थापित किया गया है? तो ये ये शहर है हैदराबाद। भारत की पहली सेंट्रलाइज्ड एसी रेलवे टर्मिनल ये कहाँ पर सेटअप की गई है? तो ये शहर है बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड इसे इससे किसे सम्मानित किया गया है? तो ए आर रहमान को ये सम्मान दिया गया है alert being icon award. Next question है, आसियान इंडिया हैकाथन 2021 किस मंत्रालय ने इसका शुभारंभ किया है? तो एजुकेशन मिनिस्ट्री ने इस आ, इस हैकाथन का शुभारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है, साल 2020 में पूरे विश्व में पर्यटकों का सबसे पसंदीदा शहर कौन सा रहा है? Most favourite city of tourist around the world, ये रहा है बाली। एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य लिस्ट यानी कि Asia Asia Pacific personal health list, इसमें किसने टॉप किया है? सिंगापुर ने इस लिस्ट में टॉप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो किस राज्य सरकार ने ईवीज यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पर कोई पंजीकरण या रोड टैक्स न लेने की घोषणा की है? तो ये राज्य है तेलंगाना, जिसने ऐसी घोषणा की थी फरवरी 2021 में।
अगला क्वेश्चन है वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड ये किसको घोषित किया गया है, कौन से साल को, by UN World Tourism Organization. तो साल 2020 को वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है प्रियंका चोपड़ा, इन्होंने अपना हेयर केयर प्रोडक्ट ये किस नाम से शुरू किया है? तो एनॉमली के नाम से प्रियंका चोपड़ा ने अपना हेयर केयर प्रोडक्ट लॉन्च किया था। एशियन क्रिकेट काउंसिल का नया प्रेसिडेंट किन्हें अपॉइंट किया गया है, नया अध्यक्ष? तो जय शाह को एशियन क्रिकेट काउंसिल का प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखें तो एजुकेशन फील्ड में अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए, अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन दर्शाने के लिए महात्मा अवार्ड से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो मनीष सिसोदिया, जो कि दिल्ली के एजुकेशन मिनिस्टर साथ ही डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर भी हैं, इन्हें महात्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है फ्लोट फेस्टिवल कहाँ पर कहाँ पर स्टार्ट किया गया है? तो फ्लोट फेस्टिवल ये शुरू किया गया है मदुरई में। भारतीय नौसेना ने किस फास्ट अटैक क्राफ्ट को बंद कर दिया है? तो फास्ट अटैक क्राफ्ट जिसे डिकमीशन किया गया है उसका नाम है इनफैक्ट टी एटी वन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो 18 साल की मंजिला ताहल आ, कौन से देश से बिलोंग करती हैं जो कि पहली फीमेल ब्रेक डांसर बनी है? तो मंजिला ताहल ये अफगानिस्तान से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो स्पर्श लेप्रोसी अवेयरनेस कैंपेन ये किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो कर्नाटका राज्य सरकार के द्वारा ये शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है हमारा, किस देश ने वर्ल्ड मेंस हैंडबॉल टाइटल ये सेकेंड टाइम जीता है, दूसरी बार ये खिताब जीता है? तो ये कंट्री है डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इग्लू कैफ़े कहाँ शुरू किया गया है? देश का पहला इग्लू कैफ़े, तो देश का पहला इग्लू कैफ़े शुरू किया गया है जम्मू और कश्मीर में। मिशन रोजगार जागरूकता अभियान, मिशन एम्प्लॉयमेंट अवेयरनेस कैंपेन ये किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये राज्य है उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है 2019-20 के जीएसटी कलेक्शन में फर्स्ट प्लेस पर कौन सा राज्य रहा है? तो इसमें रहा है महाराष्ट्र। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए तो रोबोटिक स्पा किस रेलवे स्टेशन में ये फैसिलिटी दी गई है रोबोटिक स्पा की? तो विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन, यहाँ पर ये फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जीरो कोविड बॉय 28 कैंपेन कोविड 19 को ख़त्म करने के लिए कहाँ शुरू किया गया है? तो जीरो कोविड बॉय 28 ये नाम से कार्यक्रम शुरू किया गया है पुडुचेरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन से ऐसे दूसरे प्लेयर बने हैं जिन्होंने टेनिस ग्रैंड स्लैम में अपनी 300वीं जीत दर्ज की है? तो थ्री हंड्रेड विक्ट्री ये जीत ये जीत दर्ज की है नोवाक जोकोविच ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो अमेजन कंपनी के सीईओ कौन बने हैं? तो इनका नाम है एंडी जेसी।
भारत की ऐसी कौन सी पायलट हैं, महिला पायलट हैं जो सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है? तो इनका नाम है आयशा अजीज़ और ये बिलोंग करती हैं कश्मीर से। कौन सा ऐसा स्टेट है जिसमें फर्स्ट ह्यूमन मिल्क बैंक शुरू किया गया है? तो ये स्टेट का नाम है केरला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप, इसमें भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो हम ये क्वेश्चन पहले भी देख चुके हैं किसी और रूप में, तो भारत पहले स्थान पर रहा है एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो कोरोना से मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? तो फरवरी 2021 में कोरोना से मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश था अंडमान निकोबार। अगला क्वेश्चन है, जुलजनाह नाम का एक शक्तिशाली रॉकेट, एक पावरफुल रॉकेट किस कंट्री ने लॉन्च किया है? तो ये रॉकेट है ईरान का। अगला क्वेश्चन है, सीबीआई के एक्टिंग हेड कार्यकारी प्रमुख किन्हें नियुक्ति किया गया है? इनका नाम है Praveen Sinha. The next question देखिए तो किस महिला आंगनवाड़ी कार्यकर्ता को female covid warrior hero award से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है इशरत बानो। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में देश आ, कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो नॉर्वे कंट्री फर्स्ट रही थी, टॉप इसने किया था। और इंडिया की बात करें तो फिफ्टी थर्ड प्लेस था इंडिया का ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में 2000 साल पुरानी ममी पाई गई है विद द कोल्ड टंग? तो ममी ज़्यादातर इजिप्ट इजिप्ट, सीरिया इन कंट्रीज़ में ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो इजिप्ट में ये 2000 साल पुरानी ममी पाई गई है। द नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो किस भारतीय को भारत का शीर्ष सेलिब्रिटी एंडोर्सर नामित किया गया है? इंडियाज टॉप सेलिब्रिटी एंडोर्सर, तो इनका नाम है विराट कोहली। अगला क्वेश्चन है, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में, प्रेसिडेंट के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये है अजय सिंह। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च सेंटर कहाँ शुरू किया जाएगा, कहाँ शुरू करने की बात की गई है? तो ये है उड़ीसा। अगला क्वेश्चन है, किसने इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोत्साहित करने के लिए स्विच दिल्ली कैंपेन शुरू किया है? तो अरविंद केजरीवाल ने ये शुरू किया गया है, जो कि दिल्ली के सीएम हैं। मानव बंधुत्व जायद पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दो लोगों को ये पुरस्कार दिया गया है, एंटोनियो गुटरेस और लतीफ़ा इब्न ज़ियातिन। अगला क्वेश्चन देखिए तो परीक्षण उड़ान उड़ान के दौरान किस कंपनी के स्टारशिप एस एन नाइन रॉकेट में विस्फोट हो गया? तो स्पेस एक्स का रॉकेट था ये एस एन नाइन जिसमें विस्फोट हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को दुनिया का पहला कार्बन न्यूट्रल ऑयल किस देश से मिला है? तो ये है अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, उड़ान तारा नामक किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम ये कहाँ शुरू किया गया? तो उड़ान तारा ये शुरू किया गया राजस्थान, और राजस्थान में भी बेसिकली धौलपुर से। अगला क्वेश्चन है, किस देश की सरकार ने दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा की है? वर्ल्ड्स फर्स्ट एनर्जी आइलैंड, तो ये डेनमार्क ने बनाने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो world's longest swing ride Bollywood Skyler ये कहाँ पर ओपन हुआ है? तो ये ओपन हुआ है दुबई में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगर्स के रिहेबिलिटेशन के लिए कौन सा एक प्लान शुरू किया गया है? तो किस राज्य ने ये प्लान बनाया है, ये योजना बनाई है? तो ये राजस्थान सरकार के द्वारा ये किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए तो किस कंपनी ने दुनिया के पहले उच्च ऊंचाई वाले सूडो उपग्रह के विकास की घोषणा की? तो ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा यानी कि एच ए एल के द्वारा ये घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांस कैंपेन किस लिए है ये? इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट को कम करने के लिए, शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए सांस कैंपेन किस राज्य ने शुरू किया? तो ये मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूटी में फोर जी इंटरनेट सेवा की शुरुआत की गई है? तो जम्मू कश्मीर में इसकी शुरुआत की गई है और जम्मू कश्मीर के लोग इंटरनेट को लेकर बहुत ही सफ़र करते रहते हैं, तो एक अच्छी न्यूज़ है उधर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई कैबिनेट को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये राज्य है हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र यानी कि world's largest up coastal wind farm ये कहाँ पर शुरू किया गया है? ये साउथ कोरिया में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एक चार किलो का मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर यानी कि अनमैन्ड ड्रोन हेलीकॉप्टर विकसित किया है? तो आईआईटी कानपुर के छात्रों ने ही विकसित किया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 500 ईवी चार्जिंग पॉइंट स्थापित करने की घोषणा की है? तो 500 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग पॉइंट्स ये दिल्ली ने स्थापित करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यू टी ओ के महानिदेशक के रूप में किस देश की पहली महिला चुनी गई? इनका नाम है गोजी ओकोन्जा इवेला और ये बिलोंग करती हैं नाइजीरिया से। तो ये पहली महिला हैं जो नाइजीरिया से बिलोंग करती हैं और जो डब्ल्यू टी ओ के महानिदेशक के रूप में चुनी गई हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो वॉर एक्सरसाइज यानी कि युद्ध अभ्यास 2020 भारत और किस देश की सेनाओं के बीच हुआ? तो ये भारत और अमेरिका के बीच है युद्ध अभ्यास और ये सोलहवां संयुक्त सैन्य अभ्यास था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नीति आयोग द्वारा जारी की गई एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की जो लिस्ट है उसमें टॉप किसने किया? तो श्रावस्ती ने इसमें टॉप किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, यूएन क्लाइमेट एम्बेसडर ये किन्हें नियुक्त किया गया है? तो मिशेल ब्लूमबर्ग को यूएन क्लाइमेट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य ने ऑनलाइन नशीली दवाओं की लत के लिए शपथ लेकर विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो ऑनलाइन ड्रग एडिक्शन के लिए शपथ लेकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है मध्य प्रदेश ने, और मध्य प्रदेश में भी बात करें तो मेनली रतलाम डिस्ट्रिक्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की एलोदा एरोनॉटिक्स ने वर्ल्ड्स का first flying racing car launch किया है? तो दुनिया का पहला फ्लाइंग रेसिंग कार लॉन्च किया गया है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, और ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी है एलोदा और एरोनॉटिक्स, इसने ये लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाशवाणी संगीत सम्मेलन का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? तो पंडित भीमसेन जोशी के नाम पर ये रखा जाएगा।
किस देश में एक नेशनलिस्ट ग्रुप था प्राउड बॉयज़, इसको एक टेररिस्ट ग्रुप के तौर पर डिक्लेयर कर दिया गया है? तो कनाडा का एक ग्रुप था ये प्राउड बॉयज़, जिसे टेररिस्ट ग्रुप के रूप में डिक्लेयर कर दिया गया है। जनता दर्शन मोबाइल ऐप ये किस राज्य ने लॉन्च की? तो उत्तर प्रदेश के द्वारा ये लॉन्च की गई है जनता दर्शन मोबाइल ऐप। उत्तर भारत का पहला जियोथर्मल प्रोजेक्ट ये कहाँ पर शुरू किया गया है? तो ईस्टर्न इंडिया का पहला जियोथर्मल पावर प्रोजेक्ट लद्दाख में शुरू किया गया। किसने 2021 का इमर्जिंग कंपनी अवार्ड जीता है? तो आईसीआईसीआई लम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस ने इमर्जिंग कंपनी अवार्ड जीता था। अगला क्वेश्चन देखिए, उड़ीसा की वो कौन सी महिला हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा एशिया एनवायरनमेंट चेंज अवार्ड दिया गया है? तो इनका नाम है सस्मिता लेंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किंग्स इलेवन पंजाब का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो पंजाब किंग्स है अब किंग्स इलेवन पंजाब का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national open race walking tournament में गोल्ड मेडल किसने जीता? वो इनका नाम है गुरप्रीत सिंह। अगला आ, हमारा क्वेश्चन है, कचौथ फेस्टिवल ये चेनाब वैली में किस स्टेट के द्वारा शुरू किया गया? तो चेनाब वैली, चेनाब घाटी ये जम्मू कश्मीर में है, तो इजी था। Next question, okay next question है, business women of the year corporate excellence 2021 का अवार्ड किसने जीता है? तो दो महिलाओं ने अवार्ड जीता है, प्रीता रेड्डी और सुनीता रेड्डी। किस राज्य विधानसभा के दरवाजे फेस रीडिंग के जरिए अब खुलेंगे? तो यह है राजस्थान असेंबली। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के लिए पहला स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया है? तो बिहार ने पहला स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री विल्लिपुथुर मेघामलाई ये किस राज्य का पांचवा टाइगर रिजर्व बनने जा रहा है? तो तमिलनाडु का ये पांचवा टाइगर रिजर्व है। जनरल थिमैया मेमोरियल संग्रहालय, मेमोरियल म्यूजियम ये कहाँ शुरू किया गया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है कर्नाटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो एक रतन है जिसका नाम है स्टार ऑफ इंडिया नीलम। इस नाम से रतन को किस देश के प्राकृतिक इतिहास के संग्रहालय में प्रदर्शित किया गया था? तो अमेरिका के एक संग्रहालय में, एक म्यूजियम में इसको प्रदर्शित किया गया था, स्टार ऑफ इंडिया नीलम। नीलम। मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना किस राज्य की है ये? तो मध्य प्रदेश की योजना है मुख्य मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना और ये मार्जिनल फार्मर्स से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो किस देश ने सोयूज टू वाहन रॉकेट का उपयोग करके दुनिया भर में 40 उपग्रह लॉन्च करने का फैसला किया? तो रशिया का ये उपग्रह है सोयूज टू रॉकेट। कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने थ्री डी प्रिंटेड हाउस को बनाया है मात्र 21 लाख रुपए में? तो जापान के द्वारा ये बनाया गया है three D printed house. Next question, Rotterdam film festival 2021 में प्रतिष्ठित टाइगर अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? तो कूजंगल इस फिल्म का नाम है जिसने टाइगर अवार्ड जीता है।
बकरी पालन को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने फीड रेगुलर कैंपेन को शुरू किया है? तो फीड रेगुलर कैंपेन ये केरला के द्वारा शुरू किया गया ताकि बकरी पालन को बढ़ावा दिया जा सके। वॉर ऑन ड्रग्स कैंपेन ये किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? तो मणिपुर ने ये शुरू किया है वॉर ऑन ड्रग्स कैंपेन। अगला क्वेश्चन है, स्टेट कंट्रोल रूम की स्थापना की घोषणा किस राज्य ने की है? तो स्टेट कंट्रोल रूम ये उत्तर प्रदेश ने इसकी स्थापना की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफर रॉबर्ट इरविन किस देश से बिलोंग करते हैं जिन्होंने wild life photographer award for the year 2021 जीता है? तो रॉबर्ट इरविन ये बिलोंग करते हैं ऑस्ट्रेलिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम की डीएसपी के रूप में किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो बहुत न्यूज़ में भी था उस टाइम पर, हिमा दास को नियुक्त किया गया है for the post of DSP. Bharat में किस नाम से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है? तो ये नाम है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का नाम है कू, जो इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, होप स्पेसक्राफ्ट किस कंट्री का है जिसने सक्सेसफुली ऑर्बिट ऑफ मार्स पर एंटर किया है? तो ये यूएई का होप मिशन और होप स्पेसक्राफ्ट कुछ भी बोल सकते हैं, तो यूएई का है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, voice of the customer award कौन से इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने जीता है? तो बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसने voice of the customer award जीता। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटका का थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट इकतीसवां जिला कौन सा बना है? तो अभी तक तीस जिले थे, फरवरी 2021 में इकतीस जिले हो गए हैं और इकतीसवां जिला है विजयनगर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पैकेज्ड ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स की एक नई रेंज लॉन्च की है? तो मणिपुर ने ऐसा किया है, मणिपुर सीएम ने ही लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने United Nations Human Rights Council ये फिर से ज्वाइन कर लिया है, दोबारा से ज्वाइन कर लिया है? तो अमेरिका है। ट्रंप के कार्यकाल में अमेरिका बाहर हो गया था इससे और अभी फिर से ज्वाइन कर लिया है। किस देश ने अपने अंतरिक्ष यान तियानवेन वन मंगल की कक्षा में प्रवेश किया? तो ये चाइना का है Tianwen one. Hope mission UAE का है तियानवेन वन, ये चाइना का है और दोनों ने ही मार्स के ऑर्बिट पर सक्सेसफुली एंटर किया है। विश्व के सबसे पुराने पशु जीवाश्म यानी कि वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट एनिमल फॉसिल, इसकी खोज कहाँ की गई है? तो ये पाए गए हैं मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने ज्ञान मिशन यानी कि नॉलेज मिशन शुरू किया? तो ये राज्य है केरला। अगला क्वेश्चन देखें तो किस राज्य के वन विभाग ने पक्षी की टोपी पर मोनल पक्षी पहनने पर रोक लगा दी है? तो हिमाचल प्रदेश ने ये रोक लगाई है। यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? तो इनका नाम है सुजैन क्लार्क। जलाभिषेक कैंपेन ये किस राज्य में शुरू किया गया? बाय राजनाथ सिंह। तो मध्य प्रदेश में जलाभिषेकम कैंपेन इसकी शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड स्लैम जीता है?
कौन सी महिला है जिन्होंने ये जीता है? तो नाओमी ओसाका ने जीता है। और Australian open 2021 tennis grand slam men's single में किसने जीता है? तो नोवाक जोकोविच ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दूसरा Khelo India university games of the year कौन से राज्य में ये होस्ट, कौन सा राज्य इसको होस्ट करेगा? तो ये राज्य है कर्नाटका। अगला क्वेश्चन है, पहली बार निजी क्षेत्र के लिए उपग्रह परीक्षण केंद्र किसने खोला और साथ ही कौन सा ऐसा स्पेस एजेंसी है जिसने ह्यूमन इन स्पेस पॉलिसी 2020 ये शुरू की? तो इन दोनों, ये दो क्वेश्चन हैं, एक इंग्लिश में जो दिया हुआ है, हिंदी में दिया हुआ है, दोनों अलग क्वेश्चन हैं। इनका आंसर एक ही है, इसरो। याद रखिएगा, ह्यूमन इन स्पेस पॉलिसी 2020 इसरो ने ये शुरू की है और पहली बार निजी क्षेत्र के लिए उपग्रह परीक्षण केंद्र ये भी इसरो ने ही खोला है। अगला क्वेश्चन है, किस देश की सेना ने बाबर क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? बाबर बैलिस्टिक मिसाइल ये पाकिस्तान की है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन से स्टेट ने कोविड वॉरियर मेमोरियल ये बनाया है? तो कोविड वॉरियर मेमोरियल ये बनाया गया है उड़ीसा के भुवनेश्वर में। राज्यसभा में नए लीडर ऑफ अपोजिशन कौन इलेक्ट किए गए हैं? तो इनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे। अगला क्वेश्चन है, तिरानवे नाइन्टी थर्ड ऑस्कर पुरस्कार जो है इसमें किस भारतीय फिल्म को चयनित किया गया है? तो नाइन्टी थर्ड ऑस्कर के लिए चुना गया है बिट्टू फिल्म को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंटरनेशनल सोलर अलायंस यानी कि आईएसए के नए डायरेक्टर जनरल ये किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो इनका नाम है अजय माथुर। अगला क्वेश्चन देखें तो पेपरलेस असेंबली सेशन के लिए कहाँ पर ट्रेनिंग शुरू कर कर दी गई थी? फरवरी 2021 में उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश ऐसा पहला राज्य था जिसने पेपरलेस बजट पेश किया था, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, इटली के नए प्राइम मिनिस्टर किन्हें बनाया गया है, कौन बने हैं? तो मारियो ड्रैगी। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ स्थापित किया गया? India first dolphin research centre ये सेटअप किया गया पटना में। इसके साथ ही याद रखिएगा, ये जो ये रिसर्च सेंटर है जो कि पटना यूनिवर्सिटी में शुरू किया गया है, इसके साथ ही बिहार में ही एक विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन सेंचुरी है और बाद में इस रिसर्च सेंटर को विक्रमशिला में ही चेंज कर दिया जाएगा, वहीं पर पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है, तो अभी पटना में, पटना यूनिवर्सिटी में रिसर्च सेंटर शुरू किया गया है, बाद में इसको, इसकी जगह को बदल दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में डकैत संग्रहालय, डकैत म्यूजियम बनाने का निर्णय लिया गया? तो मध्य प्रदेश के भिंड में ये डकैत म्यूजियम शुरू किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्ब वुमेन्स एक्सीलेंस अवार्ड 2021 में कौन सी महिला साइंटिस्ट को जगह मिली है, जीती हैं? तो चार महिलाएं ये जीती हैं। इनके नाम है doctor Shobhana Kapoor, doctor Antara Banerjee, doctor Sonu Gandhi और डॉक्टर रितु गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय यानी कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में अभियोजक के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो इनका नाम है करीम खान। अगला क्वेश्चन है, किस देश की धाविका यानी कि यानी कि runner Beatrice Chepkoech, I am sorry if I am pronouncing it wrong, इन्होंने पाँच किलोमीटर रोड रेस को चौदह मिनट तिरालीस सेकंड में पूरा करके विश्व रिकॉर्ड बनाया है। तो ये केन्या से बिलोंग करती हैं और इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है। किस राज्य सरकार ने लकड़ी के खिलौनों को यानी कि वुडन टॉयज़ को प्रोत्साहित करने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ समझौता किया है? तो महाराष्ट्र के द्वारा ये समझौता किया गया है फ्लिपकार्ट के साथ। किस देश की टीम टी ट्वेंटी क्रिकेट में सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पहली टीम बन गई है? तो ये पाकिस्तान की टीम है जो कि सौ सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली टी ट्वेंटी क्रिकेट में पहली टीम बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, largest trading partnership of UAE, European Union का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर ये कौन बना है? तो ये चाइना है। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में ओडीएफ डबल प्लस स्टेटस किस राज्य को दिया गया है? ओडीएफ यानी कि open defecation free, ODF double plus status मिला है राजस्थान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने कार्गो स्पेसक्राफ्ट प्रोग्रेस 77 को लॉन्च किया है? तो प्रोग्रेस 77 ये स्पेसक्राफ्ट है रशिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिपब्लिक डे परेड 2021 में बेस्ट मार्चिंग ट्रॉफी 2021 ये कौन जीता है? तो दिल्ली पुलिस ने ये ट्रॉफी जीती थी, best marching trophy in the Republic Day parade 2021। अगला क्वेश्चन है, गरीब लोगों को खाना पहुंचाने के लिए, उन तक खाना पहुंचाने के लिए माँ योजना किसने शुरू की? Which state started Maa Yojana to feed poor people? तो वेस्ट बंगाल के द्वारा ये माँ योजना की शुरुआत की गई। अगला क्वेश्चन है, अभ्युदय योजना किस राज्य ने लॉन्च की है? तो अभ्युदय योजना ये है उत्तर प्रदेश की। देश का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम किस राज्य में है? लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम ये है उड़ीसा में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल स्पोर्ट्स स्टार अवार्ड ये किसने जीता है? उनका नाम है मनोज जांगीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Skoch chief minister of the year award कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने जीता है? तो आंध्र प्रदेश के सीएम ने ये अवार्ड जीता था, Skoch chief minister of the year. Next question है, टेराफुगिया ट्रांजिशन द्वारा निर्मित फ्लाइंग हाइब्रिड कार को किस देश ने कार को किस देश ने मंजूरी दी है? तो फ्लाइंग हाइब्रिड कार अमेरिका ने ये मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, hall of the fame at the twentieth awards of Indian television academy इससे किसे सम्मानित किया गया है? तो हॉल ऑफ द फेम सम्मान ये दिया गया है एकता कपूर को। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस नाम से मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो एक नया instant messaging platform central government के द्वारा लॉन्च किया गया था जिसका नाम है संदेश। अगला क्वेश्चन देखें तो इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी में के थर्ड एडिशन में कितने वर्ड्स को शामिल किया गया है, कितने वर्ड्स हैं? तो कुल दस हज़ार वर्ड्स हैं इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी में इसके थर्ड एडिशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, order of rising sun Japan के द्वारा ये ऑनर किसे प्रदान किया गया है? ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन, तो ये जो सम्मान है ये दिया गया है थंगजम धबाली सिंह को। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के सीएम ने छात्रों के लिए मुफ्त उपहार यानी कि फ्री गिफ्ट मिल्क इनिशिएटिव ये शुरू किया है किस राज्य के सीएम ने? तो सिक्किम के द्वारा ये शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने 20 लाख परिवारों को मुफ्त इंटरनेट प्रदान करने के लिए एक फाइबर ऑप्टिक्स नेटवर्क शुरू किया है? तो केरला ने इसकी शुरुआत की है ताकि फ्री इंटरनेट 20 लाख फैमिलीज़ को प्रदान किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, किस आचार्य भवन के प्रौद्योगिकी संस्थान को यानी कि टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट को बेस्ट रेजिडेंशियल बिल्डिंग का अवार्ड दिया गया है, सर्वश्रेष्ठ आवासीय भवन का पुरस्कार दिया गया है। तो ये टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है Malviya national institute of technology. Next question है, पीएम नरेंद्र मोदी ने रामनाथपुरम थूथुकुडी प्राकृतिक गैस पाइपलाइन की स्थापना किस राज्य में की? तो Ramanathapuram Thoothukudi natural gas pipeline इसकी शुरुआत की गई है तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है, most expensive player of IPL 2021 कौन बने हैं? तो ये बने थे क्रिस मॉरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2021 का जो सीज़न था इसको स्पॉन्सर किसने किया था? तो वीवो के द्वारा ये स्पॉन्सर किया गया। शीर्ष हंड्रेड उभरते नेताओं की वार्षिक सूची जिसका नाम है 2021 टाइम हंड्रेड नेक्स्ट, इसमें शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय कौन बने हैं? तो इसमें शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय थे चंद्रशेखर आज़ाद। अगला क्वेश्चन है, 2020 की tree city of the world किसे रिकॉग्नाइज किया गया है? हैदराबाद को रिकॉग्नाइज किया गया था as the 2020 tree city of the world. Next है हमारा शकुंतलम अवार्ड 2021 ऑफ हिंदी ग्रंथ, ये किसे प्रदान किया गया? तो शकुंतलम अवार्ड 2021 प्रदान किया गया था तस्नीम खान को। हुंडई मोटर कंपनी ने किस नाम से ट्रांसफॉर्मर जैसा वाहन लॉन्च किया है? तो इसका नाम है टाइगर इलेवन। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की पहली महिला कौन बनी जिन्हें फांसी दी गई? तो ये थी शबनम। अगला क्वेश्चन है हमारा, गार्गी अवार्ड 2021 जिन्हें सम्मानित किया गया इस अवार्ड से, उनका नाम है अनुराधा, और ये किस स्टेट की हैं? तो ये राजस्थान से बिलोंग करती हैं। अगला क्वेश्चन है, first Indian president of UNHRC advisory ये कौन बने हैं? तो यूएनएचआरसी एडवाइजरी के पहले इंडियन प्रेसिडेंट बने हैं अजय मल्होत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस राज्य में विदिशा शहर में स्थापित की जाएगी सुषमा स्वराज की प्रतिमा? तो विदिशा जो है मध्य प्रदेश का एक शहर है और यहीं पर सुषमा स्वराज की एक प्रतिमा, एक स्टैचू स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2021 में सबसे बहुमुखी अभिनेता यानी कि मोस्ट वर्सेटाइल एक्टर का खिताब किन्हें दिया गया? तो ये है के के मेनन। वन्यजीव संरक्षण के साथ देश का पहला एक्सप्रेसवे एलिवेटर कॉरिडोर कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे में ये स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, डीआरडीओ के द्वारा कौन सा anti tank guided missile system successfully test किया गया? तो इसका नाम है हेलेना और ध्रुवास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटीज़ मिशन के तहत न्यूट्री नेबरहुड चैलेंज के लिए कितने शहरों का चयन किया गया? तो कुल 25 शहरों का चयन इस चैलेंज के लिए किया गया था।
नेक्स्ट देखें तो एयर न्यूज़ का चीफ डायरेक्टर जनरल किसे नियुक्त किया गया है? तो एयर न्यूज़ का चीफ डायरेक्टर जनरल ये नियुक्त किया गया है एन वी रेड्डी को। अगला क्वेश्चन है बयासीवीं राष्ट्रीय table tennis championship, eighty second national table tennis championship, इसमें एकल खिताब किसने जीता? तो मनिका बत्रा ने ये खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो press institute of India award 2020, international press institute of India award 2020, इससे किसे सम्मानित किया गया? तो रितिका चोपड़ा को ये अवार्ड दिया गया है। अगला देखिए तो सर्ब वुमेन्स एक्सीलेंट अवार्ड 2021, इससे किसे ये ऑनर किन्हें दिया गया? तो हम पहले भी ये क्वेश्चन देख चुके हैं, चार महिला साइंटिस्ट को ये दिया गया था, अंतरा बनर्जी, सोनू गांधी, शोभना कपूर और रितु गुप्ता। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन तो किस देश ने हिमालयी गुलाबी नामक नमक को, हिमालयन पिंक सॉल्ट नमक को भौगोलिक संकेतक के रूप में पंजीकृत किया? तो पाकिस्तान का है ये हिमालयन पिंक सॉल्ट। भारत का सबसे ऊंचा वायु शोधक फिल्टर, फिल्टर यानी कि हाईएस्ट एयर प्योरीफायर फिल्टर ये कहाँ स्थापित किया गया है? तो चंडीगढ़ में इसकी स्थापना की गई है। अगला देखिए तो इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन को कब लॉन्च करने की घोषणा की है? तो 2022 में इसरो के द्वारा ये घोषणा की गई है कि 2022 में चंद्रयान थ्री इसको लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंट्री का लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम हमने देखा था कहाँ पर है? उड़ीसा में है। और ये किस नाम से है? तो बिरसा मुंडा के नाम पर ये स्टेडियम का नाम रखा गया है। जवाहर सागर डैम के पानी के अंदर फोटोग्राफी के लिए किस जो रोबोट को लॉन्च किया गया है वो किस नाम से ये रोबोट लॉन्च किया गया है? तो ये रोबोट का नाम है राणा प्रताप सागर रोबोट। अगला क्वेश्चन है वर्ष 2021 के सर्वश्रेष्ठ अभिनेता दादा साहब फाल्के से किसे सम्मानित किया गया है? तो बेस्ट एक्टर के रूप में सम्मानित किया गया है अक्षय कुमार को। अगला क्वेश्चन है कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए किस जिले को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो अयोध्या जिला जो है उत्तर प्रदेश का उसे सम्मानित किया गया है स्कॉच गोल्ड अवार्ड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिलायंस जियो किस राज्य में सबसे बड़ा टेलीकॉम ऑपरेटर स्थापित करेगी? तो गुजरात में ये स्थापित किया जाएगा रिलायंस जियो के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय महासागर को पार करने वाली सब सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? तो इनका नाम है जैस्मिन हैरिसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश राज्य का तीसरा लाइसेंस प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा बना है? तो ये है कुशीनगर एयरपोर्ट जो कि तीसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लाइसेंस प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शक्ति योजना किस लिए है? महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए किस राज्य ने शुरू की? तो ये राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली के नए स्पीकर के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है गिरीश गौतम। अगला क्वेश्चन है डीआरडीओ ने किस नाम से भारत का नया रडार सिस्टम लॉन्च किया? तो ये उत्तम के नाम से शुरू किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा National scheduled caste commission के नए चेयरमैन कौन बने हैं? इनका नाम है विजय सांपला। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियन पुरस्कार एंटी करप्शन चैंपियन अवार्ड इसे किस, इससे किसे सम्मानित किया जाएगा या किया गया है? तो इनका नाम है अंजलि भारद्वाज। नम्मा चेन्नई स्मार्ट कार्ड ये किस बैंक ने लॉन्च किया है? तो इस बैंक का नाम है आईसीआईसीआई बैंक। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में कितने एकड़ में इलेक्ट्रिक सिटी स्थापित करने की योजना शुरू की गई है? तो 700 एकड़ में ये इलेक्ट्रिक सिटी स्थापित करने की घोषणा की गई है। लेविज कंपनी जो है इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? तो दीपिका पादुकोण को चुना गया है लेविज कंपनी की ब्रांड एम्बेसडर के रूप में। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने फूलों की बिक्री का समर्थन करने के लिए एक फूल प्रसंस्करण केंद्र यानी कि फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर की स्थापित को स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये कर्नाटका के द्वारा ये घोषणा की गई है ताकि फूलों की बिक्री का समर्थन किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, इंडिया के फास्टेस्ट 400 टेस्ट विकेट बॉलर कौन बन गए हैं? तो रवि रविचंद्रन अश्विन बने हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने 1000 मेगावाट की नेवेली नई ताप विद्युत परियोजना शुरू की है? तो तमिलनाडु में ये परियोजना शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशियन डेवलपमेंट बैंक के नए डायरेक्टर जनरल के रूप में किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो इनका नाम है वुचोंग उम। अगला क्वेश्चन है, ई ट्रांसपोर्ट सिस्टम किस राज्य के सीएम ने लॉन्च किया है? तो ई ट्रांसपोर्ट सिस्टम ये हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस भारत की पहली अंडरसी टनल ये कहाँ पर शुरू की गई है, कहाँ स्टेब्लिश की गई है? तो मुंबई में इसकी स्थापना की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो किस राज्य ने अपना पारंपरिक लालटेन उत्सव शुरू किया गया है? ट्रेडिशनल लालटेन फेस्टिवल, चाइना का ये एक फेस्टिवल है जो फरवरी 2021 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एम्बिशियस कॉन्टैक्टलेस टिकटिंग सर्विस ये किस राज्य ने शुरू की है? तो कॉन्टैक्टलेस टिकटिंग सर्विस दिल्ली के द्वारा शुरू की गई है। और इसी के साथ हमारे आज के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। आई होप आपको कुछ सीखने को मिला हो, आपकी कई सारी चीज़ें रिवाइज हुई होंगी। Thank you so much watching it. जय हिंद।